Welcome to zerocampus. So आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि किसी भी नंबर का, पॉजिटिव नंबर का पावर ज़ीरो वन क्यों होता है। तो उसको दो तरीक़ा से मैं प्रूव करूँगा। पहला कि जैसे एक एग्जांपल ले लेता हूँ, टू का पावर ज़ीरो इक्वल्स टू वन, ये ऐसा होता क्यों है? तो इसको मैं पहले लॉग से, लॉग वाला रूल से प्रूव करूँगा, Exponent वाला रूल से। तो जैसे कि आपको पता है कि टू का पावर वन बाई टू का पावर वन इक्वल्स टू टू का पावर वन माइनस वन होता है। क्लियर है? तो ये और ये आपस में अगर कट जाए तो one by one that is one, one by one that is one, और टू का power one minus one is zero, therefore ये यहाँ प्रूव हो गया। ठीक है, और दूसरे तरीके से अगर देखा जाए तो एक ट्रेंड देखते हैं हम। ठीक है, टू का पावर टू, टू का पावर वन, टू का पावर ज़ीरो, टू का पावर माइनस वन। तो देखो टू का पावर टू होता है फोर, टू का पावर वन होता है टू, टू का पावर ज़ीरो क्या होगा पता नहीं है, टू का पावर माइनस वन क्या होता है अकॉर्डिंग टू Exponent हमने ये पढ़ा है कि पावर जब नेगेटिव हो तो नंबर नीचे आ जाता है और उससे पावर पॉजिटिव हो जाता है। तो ये वन बाई टू हो गया, ये हमें प्रूफ करना है। ठीक है, तो ये वन बाई टू। अब आप ट्रेंड देखो, ठीक है, सीरीज़ देखो, कंप्लीट द सीरीज़। तो ये divided by four divided by two, तो ये टू हो गया। फोर को हमने टू से डिवाइड किया तो टू हो गया। टू को किससे डिवाइड करेंगे तो टू को भी हम अगर टू से डिवाइड करते हैं तो ये क्या हो गया वन। अब देखो वन को अगर टू से डिवाइड करते हैं तो क्या ये नंबर आता है? जी हाँ, वन को अगर टू से डिवाइड करते हैं तो ये वन बाई टू आता है। देयरफॉर टू का power zero equals to one, यहाँ भी ये प्रूव हो गया। तो इन ये एक हो गया ट्रेंड जो कि सीरीज़ है, सीरीज़ वाले तरीके से आपने देखा। और ये है आपका Exponent का रूल बोलो या लॉग का रूल, तो दोनों तरीके से आपने देखा कि किसी भी नंबर का पावर ज़ीरो इक्वल्स टू वन होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न होता है, जल्दबाजी में बोल देते हैं कि टू का पावर ज़ीरो या फाइव का पावर ज़ीरो इक्वल्स टू ज़ीरो, लेकिन टू का पावर ज़ीरो इक्वल्स टू वन होता है। ओके, चलिए ठीक है, थैंक यू।